आज 26 जुलाई है और आज का दिन बहुत खास है आज के ही दिन कारगेल के युद्ध में हमारी सेना ने भारत की जीत का जंड़ा भराय था आप कल्पना कर सकते उंचे पहड़ों पर बैठा हुआ दुश्मन और नीचे से लड़ रही हमारी सेना ने भारत की जीत पहाड की उंचाई की नहीं भारत की सेनाओं के उंचे होंसले और सच्ची विर्ता की इतनी उंचाईयों पर विजय पाना मात्र गगन चुम्बी चोटियों को फते करना नहीं है ये देश की समूची शक्ती को दर्शाता है हमारी सेनाओं के शौरिका प्रतीक है युद्ध सरकारे नहीं लड़ते युद्ध पुरा देश लड़ता है सरकारे आती जाती रहती है लेकिन देश के लिए जो जीजने और मरने की परवाह नहीं करते हैं वो अजर अमर होते हैं साइनिक आज के साथ की आने वाली पीडी के लिए अपना जीवन बलिदान करते हैं हमारी आने वाली कल्प सुरक्षित रहे उसलिए वो अपनी आज स्वाहा कर देता है साइनिक जिन्दगी और मौत में वैद नहीं उनके लिए तो करतव यही सब कुछ होता है कारगिल में विजय भारत के वीर बेटे बेटियों के अदम में साहस की जीत थी कारगिल में विजय भारत के संकल्पों की जीत थी कारगिल में विजय भारत के सामर्थर और संयम की जीत थी कारगिल में विजय भारत की मर्यादा और अनुशासन की जीत थी कारगिल में विजय प्रते देश्वासी की उमीदों और करतव्य परायरता की जीत थी साथियों कारगिल यूद्ध के समय अटल जी ने लाल के लिए से जो कहा था वो आज भी हम सभी के लिए बहुत प्रासंगी खैने अटल जी ने तब देश को गांधी जी के एक मंत्र की याद दिलाने थी उन्होंने कहा था कि यादी कोई दिविदा हो कि तुम्हे क्या करना है तो तुम भारत के उस सबसे असहाई व्यक्ति के बारे में सोचो और स्वयम से पूछो कि क्या तुम जो करने जा रहे हो उससे उस व्यक्ति की भलाई होगी गांधी जी के इस विचार से आगे बढ़कर अटल जी ने कहा था कि कर्गिल युद्ध ने हमें एक दूसरा मंत्र दिया है कारगल ने हमें दूसरा मंत्र दिया है कोई महत्वपूर्ण रिल्ले लेने से पहले हम ये सोचें कि क्या हमारा ये कदम उस सैनिक के सम्मान के अनरूप है जिसने उन दुर्गम पहाड़ियों में अपने प्राणों की आहुती दी थी अपना रक्त बहाकर जिनोने सर्वस्व न्योचावर किया उन शहीदों को उनको जन्म देने वाली बीर माताओं को भी मैं नमन करता हम जिसने अप्डेट